हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। एक टॉपिक है, बहुत दिन से आ, मुझे इस पर वीडियो बनाना था, बना नहीं पा रहा। आज भी मैं इस टॉपिक पर बात तो कर रहा हूँ पर वीडियो प्रॉपर इस पर नहीं बना पा रहा हूँ। उसका कारण क्या है, क्योंकि इसके लिए प्रॉपर बोर्ड और लिख करके समझाने पे ज़्यादा बेहतर रहेगा। और उधर की तरफ बहुत धूप है, गर्मी भी है इस समय goa में, बहुत बहुत दोपहर में गर्मी हो जाती है। और थोड़ा सा उधर रिजॉर्ट में चार पांच लड़के हैं तो शोर भी आ रहा है, तो इसलिए मैंने अवॉइड किया। मैं कहा चलो आज इस पर वैसे ही वर्बली इस पर बोल करके समझा देते हैं, जो समझदार लोग हैं उनके समझ में आ जाता है। और मैंने जो चाय पे चर्चा इससे पहले का वीडियो डाला है वो एक घंटे से ऊपर का है, और वो बहुत मतलब मेरे को बड़ा इंपॉर्टेंट वो वीडियो लगा। मुझे अपने वीडियो, कुछ वीडियो ऐसे होते हैं जो लगता है कि यार इसमें आपने बात करते करते में कुछ वैल्यूएबल पॉइंट्स पर बात करी। हाँ, वो वैल्यूएबल पॉइंट्स बहुत सारे लोगों के लिए बेकार या आ, मतलब बेकार बेवकूफ़ी वाली बातें हो सकती हैं, क्योंकि जिसकी जो समझ है, जिसका झूला फटा उसके ऊपर लेनी पड़ेगा। तो वो वीडियो हो सकता है कहीं उन्हें लंबा होने की वजह से एक घंटे का ड्यूरेशन देख करके ना देखा हो, पर वो देख लेना, वो काम का वीडियो है। हो सकता है, क्योंकि क्या होता है ना, मेरी लाइफ में ऐसा हुआ है कि कोई सी छोटी सी बात से ही टर्निंग पॉइंट आया है। टर्निंग पॉइंट के लिए कोई कोर्स नहीं करना पड़ता है एमबीए की तरह या कोई वैसा कोर्स। एक छोटी सी बात कोई दिमाग पर क्लिक दिमाग पे क्लिक कर जाती है और आप स्टेप उठा लेते हो, तो वो है। और आज जो मैं मतलब बात करना चाह रहा था, एक वर्ड है EGO, और ये वर्ड ही नहीं है, ये एक प्रवृत्ति है जो हर इंसान के अंदर होती है। EGO, हिंदी में इसे अहम कहते हैं और इसे नेगेटिव माना जाता है। पर आप जब इसके ऊपर रिसर्च करोगे, इसको थोड़ा समझने की कोशिश करोगे, और EGO पर sigmund Freud ने मतलब बहुत लंबी रिसर्च करके ह्यूमन साइकोलॉजी के ऊपर उस sigmund Freud ने EGO को एक्सप्लेन किया था। sigmund Freud के जो गुरु थे ब्रेनेटो, उनको फादर ऑफ फिलोसफी नहीं कहा जाता है, sigmund Freud को कहा जाता है। तो मैंने ब्रेनेटो के बारे में जब पढ़ा तो ब्रेनेटो ने एक ह्यूमन बिहेवियर पर बात करी, बताया कि आदमी कैसे सोचता है। जैसे उन्होंने कहा कि जो चीज़ किसी व्यक्ति को मिल जाती है तो मिट्टी के समान होती है, और नहीं मिले जब तक वो सोने के बराबर रहती है, ऐसा हमेशा होता है। तो ये सब चीज़ें उन्होंने पता लगाई जो बेसिक ह्यूमन नेचर होता है, साइकोलॉजी होती है बेसिक। और उसमें जो एड ऑन किया sigmund Freud ने, वो उनके शिष्य थे, और फिर sigmund Freud को हम फादर ऑफ फिलोसफी भी कहते हैं। तो EGO में क्या है, EGO को हम नेगेटिव मानते हैं। अगर आप ध्यान से जब इस EGO को समझोगे तो EGO नेगेटिव नहीं होता है। EGO कायदे में एक पॉजिटिव वर्ड है या न्यूट्रल वर्ड है, अहम जिसे कहते हैं अहम।
होता ये है कि ईगो दो चीज़ों से मिलकर बनता है। एक होता एक होता है इड, ईडी, इड, इड कहो या एड कहो, इड कहते हैं, इड। और एक होता है सुपर ईगो। इड और सुपर ईगो जहां पर मिलते हैं, जहां पर उनका कंजंक्शन पॉइंट होता है, जहां पर वो कॉम्प्रोमाइज कर लेते हैं, एक दूसरे के साथ समझौता कर लेते हैं, उस पॉइंट को ईगो बोलते हैं। मतलब एड और ईगो के जुड़ने के कॉम्प्रोमाइज पॉइंट, जहां पर दोनों कॉम्प्रोमाइज हो जाते हैं कि ठीक है इतना तू रहना इतना मैं रहूंगा, उसको हम ईगो बोलते हैं। इसको हिंदी में अगर हम समझने की कोशिश करें तो अहम के अंदर एक होता है इदम मतलब एड, और एक होता है परम अहम मतलब सुपर ईगो। ईगो, एड और सुपर ईगो। सुपर ईगो और एड का पॉइंट जहां पर वो मिलते हैं वो ईगो हो गया, और सेम इदम और परम अहम जहां मिलते हैं वो अहम हो गया। अब ये नेगेटिव होता भी है और कई बार ये पॉजिटिव भी होता है। ये कैसे होता है अब देखो, इदम क्या होता है, मतलब एड क्या होता है? एड होता है हमारे विकार, जितनी भी हमारी नकारात्मकता है, हमारी नकारात्मक साइकोलॉजी, हमारी नकारात्मक विचार, हमारी नेगेटिव विचारधारा जो है वो सब इड है। गलत संस्कार, जो भी हमारे अंदर विकार है वो सब इड है, वो सब इदम है। जहाँ पर अनैतिकता होती है, जहाँ पर हम बायस होते हैं, जहाँ पर हम स्वार्थी होते हैं, मतलब लालची होते हैं, मतलब जो भी जिस भी तरह के जो खामियां होती हैं उसको हम इदम बोलते हैं, उसको हम इड बोलते हैं। जो हमारी प्रवृत्ति है कि हमें उसको लागू करना है और हमें बड़ा मज़ा आता है अपनी खामियों को अपने अंदर लागू करना। पर हम क्यों नहीं कर पाते? हम इसलिए नहीं कर पाते क्योंकि उसके अपोजिट खड़ा होता है परम अहम। इदम के सामने खड़ा हुआ है परम अहम, उसको रोकने के लिए, उसको टक्कर देने के लिए। इड के सामने खड़ा हुआ है सुपर ईगो। अब ये परम अहम क्या है? सुपर ईगो परम अहम क्या है? ये ये है हमारी अच्छाई, ये है हमारी पॉजिटिविटी, ये है हमारे संस्कार, ये हमारी अच्छी शिक्षा, जो चाहे ना चाहे, चाहते हुए भी स्कूलों ने हमें कुछ अच्छी बातें बता दी, माँ बाप ने सिखा दी, धर्म ने सिखा दी। हर चीज़ कोई भी पूरी तरह गलत नहीं होती है। तो कुछ जो वो अच्छी चीज़ें सिखाते हैं और हमने अच्छी चीज़ को ऑब्जर्व कर लिया, तो वो जो हमारे अंदर की अच्छाई होती है, जो संस्कार होते हैं, जो नैतिकता होती है, जो हमारे को अनैतिक बनने से रोकती है, फोर्स करती है कि नहीं तुम्हें ये नहीं करना है, वो सब क्या होता है? परम अहम और सुपर ईगो। मतलब मैं हिंदी इंग्लिश के दोनों वर्ड यूज़ कर रहा हूँ।
अब होता ही है दोस्तों कि एक अच्छा आदमी है तो वो क्यों अच्छा है? वो बुरा भी तो हो सकता है। क्या उसको कोई चीज़ फोकट में मिल जाए, चुरा के मिल जाए तो क्यों उसको मज़ा नहीं आएगा? वो उसी चीज़ को चोरी नहीं कर रहा है, चोरी कर सकता है पर फिर भी नहीं कर रहा है, कोई उसको देख नहीं सकता, कोई उसको पकड़ने नहीं वाला, उसको यकीन है कि वो पकड़ा नहीं जाएगा और वो फिर भी चोरी नहीं कर रहा, बेईमानी नहीं कर रहा है। वो क्यों नहीं कर रहा है? क्योंकि उसको ये काम करने से उसका परम अहम सुपर ईगो रोक रही है, वो उसको अनैतिक मान रहा है। कौन उसको अनैतिक मान रहा है? नैतिक, उसके अंदर की नैतिकता उस, उसकी अनैतिकता को कमज़ोर कर रही है। मतलब कि अगर कोई व्यक्ति अच्छा है तो उसमें अहम तो है, पर उसके अहम के अंदर परम अहम, मतलब उसकी ईगो के अंदर सुपर ईगो की मात्रा ज़्यादा है, और जो इड है, जो इदम है, जो उसकी नकारात्मकता है, उसकी मात्रा कम है। जीरो नहीं है, जीरो हो ही नहीं सकती, ये बात ध्यान रखना। दुनिया का सबसे अच्छा आदमी भी कहीं पर सबसे ख़राब होता है और सबसे ख़राब व्यक्ति भी कहीं पर अच्छा होता है। केवल इनमें डिफरेंस जो होता है वो परसेंटेज का होता है, इदम और अहम में, इदम में और परम अहम में, मतलब एड और सुपर ईगो में। और जो सबसे बुरा व्यक्ति है, जो दुनिया को लूट रहा है, बेईमानी कर रहा है, छल कपट कर रहा है, मुकर जाता है, उसके सामने कोई मरता मर जाए उसे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो क्रूर है, बदतमीज है, उसके अंदर जज्बात नहीं है, वो राक्षस है, कुछ भी है। क्योंकि ऐसा क्यों है वो? क्योंकि वो उनको जस्टिफाई कर देता है। उसके अंदर एड की मात्रा, इदम की मात्रा ज़्यादा है, तो वो जस्टिफाई करता है, हाँ तो मैं क्या करूँ, समाज ने ऐसा बनाया है, हाँ तो मैं क्या करूँ, हम नहीं खाएं, मतलब वो जस्टिफाई करता है अपनी खामियों को, इसलिए उसके अंदर क्योंकि खामियां ज़्यादा है तो वो ज़्यादा है तो उसको जस्टिफाई कर रहा है। क्यों जस्टिफाई कर रहा है? क्योंकि जो उसको रोक सकती थी वो मात्रा कम है, मतलब परम अहम की मात्रा, सुपर ईगो की मात्रा कम है, तो वो खराब व्यक्ति है। पर कम है, जीरो नहीं है। पर वो ये सब करने के बाद घर पहुंच के अपने बच्चे के प्रति बड़ा अच्छा है, या अपने धर्म के प्रति बड़ा अच्छा है, या अपनी माँ के प्रति या अपनी बीवी के प्रति बड़ा अच्छा है। जो दुनिया के लिए चोर, डाकू, लुटेरा उनको लूट रहा है, पर वो अपने एक, एक ऐसा पॉइंट आएगा जहाँ पर वो बड़ा अच्छा है, दोस्तों के लिए अच्छा है, पर मैक्सिमम लोगों के लिए वो गलत है और कुछ लोगों के लिए वो अच्छा है। ऐसा इसलिए क्योंकि उसके अंदर इदम की मात्रा ज़्यादा है पर हंड्रेड परसेंट नहीं है। हंड्रेड परसेंट जब हो जाती है तभी हमारा कोर्ट कहता है रेयरेस्ट ऑफ द रेयर, मतलब मार डालो इसे, अभी इसको जिंदा रहने का। जब हमारे, अगर आप माइथोलॉजी को भी पढ़ोगे और उसमें बिलीव भी करते हो तो आपको मालूम पड़ेगा वहाँ पर वध शब्द का कि मतलब अब इसमें इतनी ज़्यादा मात्रा आ चुकी है इदम की, इसकी खामियों की, इड की, कि अब इसके अंदर परम अहम हावी नहीं हो सकता, ना किया जा सकता, तो इसको मार डालो। तो माइथोलॉजी में आप पढ़ोगे तो वो आएगा कि वध कर दिया गया जी। हालांकि बुद्ध वध के उसमें नहीं है, बुद्ध का यह मानना था कि ज़्यादा ही तो है, हंड्रेड परसेंट तो नहीं है ना, तो उसको कम किया जा सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल रामायण में जैसे राम ने रावण का वध किया, क्योंकि वो गलत था। मतलब उनको लगा कि ये व्यक्ति गलत है, इसने अनैतिक काम किया है, इसको मारना पड़ेगा, इसका वध करना पड़ेगा। पर बुद्ध ने ये माना कि हर आदमी के अंदर परम अहम होता है, ज़्यादा होगा तो वो अच्छा होगा, ज़्यादा होगा तो वो अच्छा होगा, और अगर कम है तो वो बुरा होगा, पर जीरो नहीं है। तो जैसे उंगली माल, उंगली माल जो डाकू था, जो लोगों को मार देता था, सिर्फ शौकिया तौर पे मार देता था, क्योंकि वो खुद बहुत रिच फैमिली से आया था। उसकी स्टोरी मैं कब कभी मैं उसकी स्टोरी बताऊंगा आपको। तो वो एक रिच फैमिली से, उसको पैसों के लिए नहीं, उसका पैशन था, उसकी जिद थी, उसकी खुंदक थी, तो वो मारता था। पर बुद्ध ने उनका वध नहीं किया उसका, बुद्ध ने उसको, उसके अंदर ट्रांसफॉर्मेशन किया, उसको बदल दिया। क्योंकि आप मानते हो ना कि बदलाव है, इसीलिए जो समझदार लोगों ने कानून बनाते हैं वो कहते हैं कि यार जब तक बिल्कुल यकीन ना हो जाए मत मारो। और बहुत सारे देशों में तो मौत की सज़ा ही बैन है कि मतलब मार नहीं सकते हो आप, ज़िंदगी भर जेल में रख के सड़ा लो पर मारोगे नहीं आप, क्योंकि उनका यह मानना है कि भी कोई भी आदमी पूरी तरह तो बुरा ही नहीं होता। और दूसरा उनका यह मानना है कि जो चीज़ आप बना नहीं सकते उसको आप तोड़ भी नहीं सकते। तो आपको समझ में आया कि आपको अब कुछ नहीं करना, इसका फ़ायदा क्या होगा ये बेकार की बकवास का? ये बेकार की बकवास का फ़ायदा ये होगा कि आप अपने अंदर झांको और ये पता लगाओ कि कितना परम अहम है और कितना इदम है। EGO को मत कोसो, EGO अच्छी चीज़ होती है, वो बुरी भी होती है। आप ये पता लगाओ कि आपके अंदर EGO अच्छा वाला EGO है या बुरे वाला EGO है। अगर एड की मात्रा ज़्यादा है, इदम ज़्यादा है, तो अपने इदम को मत कम करो। इदम को कम करने जाओगे कम नहीं होगा, आपको परम अहम की मात्रा बढ़ानी है। अच्छे लोगों के बीच में रहो, सकारात्मक लोगों के बीच में रहो, नेगेटिव चीज़ों को मत देखो। ये न्यूज़ चैनल, हिंदू मुसलमान, राजनीति, खेल, ये सब मत देखो। अच्छी साफ सुथरी चीज़ें देखो जिससे मानसिक विकास हो। अच्छे समझदार लोगों के बीच में रहो, अच्छे समझदार लोगों के बीच में रहो, वो कम होते हैं इसलिए कम दोस्त बनेंगे पर अच्छे बनेंगे, नेगेटिव विचार ही नहीं आएंगे, तो ऑटोमेटिकली परम अहम की परसेंटेज बढ़ेगी। तो घटेगी क्या? जो आ नहीं रहा है अंदर दिमाग में, वो क्या नहीं आ रहा है, वो इदम नहीं आ रहा है, वो गलत चीज़ें नहीं आ रही है। तो धीरे धीरे आपकी जो EGO है वो पॉजिटिव हो जाएगी, आप सेटिस्फाई रहने लगोगे, आपको अपने ऊपर गर्व आएगा, आपके चेहरे पर बिना मेकअप वाला ग्लो आ जाएगा, जेब खाली है कॉन्फिडेंस आ जाएगा, दुनिया भर की खामियां आपके साथ जीवन में घट भी रही होंगी, आपको फ़र्क नहीं पड़ेगा। आपको कोई हटाना, क्या बोलते वो, हटा सावन की घटा, खा खुजा बत्ती बुझा सो जा, पिन टुकले टिन टुकले पिन टुकले टिन टुकले, क्या वो बोलता है वो, गोविंदा का डायलॉग है ना किसी मूवी में, बचपन में देखी थी वो मूवी, नहीं बचपन में नहीं यार, तो मूवी आई थी जब मैं बीस पच्चीस साल के आसपास का था, हटा सावन की घटा, खा खुजा बत्ती बुझा, पिन टुकले टुकले। अच्छा ये उसकी है, हाँ, मतलब 20 साल से मैं कम का था, 18-19 साल का था। ये वो दीवाने मस्ताने, दीवाने मस्ताने है ना, अनिल कपूर और गोविंदा की, उसमें ये डायलॉग है। चलो उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आएगा। इसको एक्चुअली में ना मैं बोर्ड पे एक्सप्लेन करना चाहता कि कैसे वो मीटर होता है ना, आपने परम अहम बढ़ा दिया तो इदम कम हो गया, इदम बढ़ा दिया परम अहम कम हो गया। तो अब आप ज़िंदगी में कभी भी किसी आदमी को जब देखोगे, इससे फ़ायदा क्या होगा, देखो आपके अंदर एक पॉजिटिविटी का संचार होगा। आप दुनिया के सबसे ख़राब, जो आपके जीवन का सबसे ख़राब व्यक्ति है, बुरा व्यक्ति है, आप उसके अंदर भी अच्छाई ढूँढने लगोगे कि यार एक बात क्लियर है, इसके अंदर इदम बहुत ज़्यादा है पर परम अहम जीरो नहीं हो सकता। ये तो क्लियर है, ये तो नेचर का सिद्धांत है। अगर परम अहम जीरो हो गया तो इदम भी खत्म हो जाएगा। तो आप उसके अंदर भी ये देखोगे कि यार ये इतना बुरा आदमी है पर इसके अंदर कुछ तो अच्छा ही होगी, और आपको मिल भी जाएगी। और दुनिया के सबसे अच्छे आदमी के अंदर भी आपको खामी दिख जाएगी कि इसका इदम क्या होगा। तो क्या होगा कि अब इसका फ़ायदा ये होगा कि संत महात्मा अच्छे बन के आपको बेवकूफ़ नहीं बना सकते, और बुरे व्यक्ति को कोस कोस के आप बुरे नहीं बनोगे, आप उसकी भी अच्छाई ढूंढ निकालोगे, और ऐसा होता भी है। इसलिए मैं बड़ा खुश और पॉजिटिव रहता हूँ। मेरी प्रेजेंटेशन से मत जाना, पर एक्चुअली मैं अपने आप में बड़ा मस्त, खुश, कॉन्फिडेंट रहता हूँ। कंफ्यूज नहीं हूँ जीवन में, कभी भी नहीं रहा। Okay, good bye, thank you.